प्राइम टीवी के सभी दर्शकों को मेरा नमस्कार। आप सभी को गणतंत्र दिवस की शुभकामनाएं। साहित्यकार या शायर सबसे संवेदनशील प्राणी इस दुनिया में होते हैं। मैं उनकी संवेदनशीलता के लिए एक मुक्तक कहना चाहूंगा।
स्वागत है।
कि रवानी छोड़ दे पानी तो वो दरिया नहीं होता।
हम्म।
रवानी छोड़ दे पानी तो वो दरिया नहीं होता।
छोड़ दे पानी वो दरिया नहीं होता।
कभी उल्फत का मारा दर्द की दौलत नहीं खोता। और न जाने कितनी आहें दफन होती एक सीने में, न जाने कितनी आहें दफन होती एक सीने में।
हम्म। आहा।
ये शायर सिर्फ अपनी आंख के आंसू नहीं रोता, ये
अरे
क्या बात, वाह वाह
शायर
हाय वाह वाह वाह
वाह,
सिर्फ अपनी आंख के आंसू नहीं रोता।
वाह वाह वाह, बहुत सुंदर।
और शायर ही है जो दुनिया के सब दुख दर्द महसूस कर सकता है, तो देश में चलती उठापटक भी जब वो महसूस करता है।
हम्म।
एक छोटी सी घटना से आपको जोड़ना चाहूंगा। केरल में एक व्यक्ति, एक सैनिक शहीद हुआ और एक नेताजी वहां गए। उन्होंने कुछ इस तरह की बात कही थी, मैं ना आता तो आप जानते हैं वो घटना, आप जुड़ते हैं, मैं कहने में मेरी जुबान कटकर गिर जाएगी, मैं नहीं कहना चाहता। तब मैंने लिखा था कि वो किसी की मृत्यु का परिहास करने लग गए, वो किसी की मृत्यु का परिहास करने लग गए, बलिदानियों के स्वप्न और विश्वास बिकने लग गए।
हम्म।
जब व्यथा की हद तलक आत्मा कुला उठी, हम समय के घुटन का इतिहास लिखने लग गए,
क्या
हाय हाय वाह
हम
बात, वाह वाह,
वाह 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 वाह।
समय के घुटन का इतिहास लिखने लग गए। और एक मुक्तक से आपको और जोड़ता हूं कि आज का दौर कैसा है कि चमगादड़ उल्लू बोल रहे, यह गहन तिमिर का वंदन है।
हम्म। अरे
क्या बात, वाह,
चमगादड़ उल्लू बोल रहे, यह गहन तिमिर का वंदन है। मानवता के अखुओं पर पशुता का चलता स्यंदन है। और गीत इन्हें कैसे कह दूं, गीत इन्हें कैसे कह दूं, भीतर तो पीर सुलगती है। यह जो कुछ भी मैं कहता हूं जलते भावों का क्रंदन है।
आहा। हाय हाय
यह जो कुछ भी मैं कहता हूं जलते भावों का क्रंदन है। तो इसी क्रंदन से उपजा एक गीत जो गणतंत्र दिवस पर बहुत सार्थक है, वो यह है कि हम समस्त देशवासी देशवासियों को एक आमंत्रण देना चाहता हूं इस गीत गीत के माध्यम से।
स्वागत
और इस गीत का जो शीर्षक है वह भी आमंत्रण ही है।
स्वागत।
तो मैं आमंत्रण गीत आपके लिए पढ़ता हूं कि आ जाओ तुम्हें आमंत्रण है, अब आओ तुम्हें आमंत्रण है।
हम्म।
आ जाओ तुम्हें आमंत्रण है, अब आओ तुम्हें आमंत्रण है। यदि मन में सुलगन उठती हो, रह रहकर कसकन उठती हो, यदि रक्त हिलोरे लेता हो, हर रोम में सेहरन उठती हो, देश शीश मिली आजादी का यदि रुदन नहीं स्वीकार तुम्हें, अपनों से मिली गुलामी में पौरुष देता धिक्कार तुम्हें, यदि दर्द सहा ना जाता हो, अंतर तूफान मचाता हो, यदि असल युवा तुम मन से हो, तो सम्मुख ये भीषण रण है।
आहा। आए हाय। हम्म। हाय हाय। हाँ।
क्या
हाय हाय
आ
बात, वाह,
बहुत बढ़िया, बहुत
जाओ तुम्हें आमंत्रण है, अब
शानदार,
सुंदर, वाह वाह वाह
आओ
वाह वाह,
वाह।
तुम्हें आमंत्रण है, अब आओ तुम्हें आमंत्रण है।
तुम्हें आमंत्रण है।
और अगला पंक्ति देता हूं कि अंतिम व्यक्ति जूझता है अंतिम सांसों के आने तक।
हम्म।
याद करिए गांधी जी ने कहा था स्वतंत्रता देश के अंतिम व्यक्ति तक पहुंचनी चाहिए। अंतिम व्यक्ति की दशा क्या है, कहता हूं कि अंतिम व्यक्ति जूझता है अंतिम सांसों के आने तक, जीवन तो सुलगा करता है बस अग्नि चिता की पाने तक।
वाह।
मृत्यु मुक्ति बनाती है, जीवन तो भार सदृश ढोते, अपमान दंश पीड़ा सहकर हंसते चेहरों से जो रोते, यदि इनकी समझ सको तड़पन, सीने में बाकी हो धड़कन, तो आओ हाथ बढ़ाओ तो लेने को अनगिन प्रण है, आ जाओ तुम्हें आमंत्रण है, अब आओ तुम्हें आमंत्रण, आ जाओ तुम्हें आमंत्रण है, अब आओ तुम्हें आमंत्रण है।
हम्म। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत सुंदर।
और सपनों के महल बनाए, जिन सपनों के महल बनाए शीश कटाने वालों, आज हम गणतंत्र दिवस पर उन्हीं की याद कर रहे हैं जो भी इक्कीस इक्कीस बरस की उम्र में फांसी पर झूल गए, जिन्होंने अपने मस्तक पर स्वयं गोली मार ली।
हम्म।
उन, उन्होंने क्या सपने देखे थे। मैं कहता हूं कि जिन सपनों के महल बनाए शीश कटाने वालों ने, उनकी ही नींव खोद डाली इन सत्ता के मतवालों ने।
हम्म।
जिन सपनों के महल बनाए शीश कटाने वालों ने, उनकी ही नींव खोद डाली इन सत्ता के मतवालों ने। बरसों से दर्द समाया है, अब तो नासूर हुआ दुष्कर, न उठता है न दबता है जो फांस दबी कोई भीतर।
हम्म।
या तो ये पीड़ा दब जाए या सारा रक्त उबल जाए, अब नहीं सही जाती पीड़ा, रह रह कर रिश्ता व्रण है।
हाय हाय।
आ जाओ तुम्हें आमंत्रण है, अब आओ तुम्हें आमंत्रण, आ जाओ तुम्हें आमंत्रण है, अब आओ तुम्हें आमंत्रण है।
बहुत बढ़िया भैया, वाह, जिंदाबाद जिंदाबाद।
और सत्ता इस, इस कविता का पूर्ति पद पढ़ता हूँ, यदि आपको हृदय तक कचोटे तो एक कचोट बस जिंदा रखिएगा कि सत्ता की भूखी भेड़ें जब हड्डी तक नोच चबाती हो।
हाँ। आहा।
मैंने भेड़ को हड्डी नोचने वाला कहा तो कुछ मित्रों ने कहा भेड़ शाकाहारी होती है। मैंने कहा जब छोटे से छोटा पद पाकर के व्यक्ति भ्रष्टाचार में आकंठ डूब जाता है, तब कहता हूं कि सत्ता की भूखी भेड़ें जब हड्डी तक नोच चबाती हों, पैसे पावर के दम से जब इज्जत लूटी जाती हो, कोर्ट कचहरी नाटक हो, इंसाफ की बोली लगती हो, संसद में नोट उछलते हो और भूख से जनता मरती हो।
हम्म। हाय हाय, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया,
इस सड़े तंत्र की बजबज में, इस सड़े तंत्र की बजबज में जब सबसे कीचड़ लिपटा है, तुम ही जरा साफ हो लो, तुम ही जरा साफ हो लो, चौतरफा दम घोटू क्षण है। आ जाओ तुम्हें आमंत्रण है, अब आओ तुम्हें आमंत्रण है, आ जाओ तुम्हें आमंत्रण है, अब आओ तुम्हें आमंत्रण है।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत सुंदर, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत।
बहुत।